नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा YouTube channel Him Guruji में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बता देता हूं इंडियन आर्मी की दोस्तों जो भर्ती होने वाली है, तो इसके बारे में आपको बताऊंगा कि दोस्तों ये किस स्टेट की है और किस स्टेट में भी कुछ डिस्ट्रिक्ट्स की जो भर्ती होती है उसमें कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हो गए, इसकी लास्ट डेट कब होगी, आपकी भर्ती कब से कब तक होगी, आपका जो क्राइटेरिया क्या रहता है इसमें भर्ती होने का। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो दोस्तों वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं दोस्तों, जो इंडियन आर्मी की जो भर्ती है ये हरियाणा स्टेट की है। तो इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं कौन कौन से जो ज़िले हैं इसमें भाग ले सकते हैं और ये जो भर्ती है ये कहाँ पर होनी है। सबसे पहले जो भर्ती होनी है ये आप देख सकते हैं शहीद भगत सिंह स्टेडियम सिरसा हरियाणा। ये दोस्तों सिरसा में हो रही है, शहीद भगत सिंह स्टेडियम में। और इसकी जो डेट रहेगी दोस्तों आप देख सकते हैं 30 जुलाई से 8 अगस्त तक ये भर्ती करवाई जा रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने आपको बता दिया है कि जो ये हरियाणा में शहीद भगत सिंह स्टेडियम में भर्ती होने वाली है, इसकी मैंने डेट बता दी है। अब बात करते हैं जो फॉर्म फिल करने हैं उसकी क्या डेट रहेगी। दोस्तों जो आपको फॉर्म फिल करने हैं 31 मई 2020 से लेकर 14 जुलाई 2020, 31 मई से 14 जुलाई तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और आपको जो फॉर्म है वो 14 जुलाई से पहले फिल करना होगा। जो आपके एडमिट कार्ड है वो रैली से पहले आपके जो ईमेल आईडी पर वो भेज दिए जाएंगे, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। ये जो 15 से 29 जुलाई से के बीच आपको एडमिट कार्ड भेज दिए जाएंगे। <coughs> सॉरी दोस्तों, बात करते हैं क्राइटेरिया की, इसमें क्या क्या क्राइटेरिया रहेगा। आप देख सकते हैं, वैसे आप सभी लोगों ने पहले भर्ती दी होगी, आप सभी लोग जानते हैं कि इसमें क्या क्या क्राइटेरिया लगता है। तो सबसे पहले बात करते हैं जनरल कैटेगरी की। कैटेगरी में आप देख सकते हैं इसमें सोल्जर जनरल ड्यूटी, इसमें आपका जो एज है 17.5 से 21 वर्ष होनी चाहिए। जो आपका एज क्राइटेरिया है, आपको आपका डेट ऑफ बर्थ कौन होना चाहिए, 1 अक्टूबर 1999 से लेकर 1 अप्रैल 2003 के बीच आपका जो है डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। हाइट आपकी 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। आपका जो वेट है वो 50 केजी से कम नहीं होना चाहिए। फिर आपका चेस्ट है 77 प्लस 5 जो आपका रिलैक्सेशन मिलता है 70 सेंटीमीटर होनी चाहिए।
टेंथ पास आपका कंप्लीट होना चाहिए, फोर्टी फाइव मार्क्स आपके टोटल होने चाहिए और जो आपका थर्टी थ्री परसेंट जो मार्क्स है आपके हर एक सब्जेक्ट में होना कंपलसरी है। फिर बात करते हैं बात करते हैं आपके इंडियन गोरखा, जो गोरखास होते हैं उन वो भी भर्ती दे सकते हैं इसमें। आप इसमें as applicable in their category आपका जो हाइट है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, चेस्ट अड़तालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए, आपका जो चेस्ट है वो सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर होनी चाहिए एज एप्लीकेबल देयर कैटेगरी, ठीक है। आपका जो सोल्जर क्लर्क होता है उसमें आपकी एज सत्रह से तेईस वर्ष होनी चाहिए। डेट ऑफ बर्थ आपका एक अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच होना चाहिए और आपका हाइट एक सौ बासठ सेंटीमीटर है, वेट आपका पचास के जी है और जो आपकी चेस्ट है वो सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर होनी चाहिए। और फिर बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, टेन प्लस प्लस टू आपका पास होना चाहिए, आर्ट्स कॉमर्स या साइंस किसी में भी आपका जो टेन प्लस टू पास होना चाहिए। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके इसमें कंपलसरी है, आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ पास करना होगा। और आपका जो एग्रीगेट है वो मिनिमम मार्क्स का फिफ्टी परसेंट है और हर सब्जेक्ट में आपका फिफ्टी परसेंट जो है कंपलसरी होना चाहिए। फिर दोस्तों हम आगे बात करते हैं फिजिकल फिटनेस, आपका जो होता है ग्राउंड टेस्ट होता है उसमें आपको क्या क्या होना है। आपका ग्रुप ए में होगा पाँच मिनट तीस सेकंड में आपका साठ नंबर का होगा और इसमें आपको पुलअप्स के दस मार्क्स हो गए, बीमर पुलअप्स के <coughs> सॉरी दस के चालीस हो गए, नौ के तैंतीस हो गए, आठ के हो गए तो सताईस, सात के हो गए तो इक्कीस, छः के हो गए तो सोलह नंबर आपको लगेंगे। दोस्तों आपका जो इम्पोर्टेंट है मैं आपको वही बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों आप लोगों ने सभी ने पहले भर्ती दी होगी, आप सभी लोग जानते हैं इसमें क्या क्या क्राइटेरिया होता है। मेडिकल टेस्ट आपका उसके बाद होता है, फिर आपका रिटन टेस्ट होता है। आपका जो एडमिट कार्ड है वो दोस्तों लेज़र प्रिंटर द्वारा गुड क्वालिटी में आपका जो प्रिंट होना चाहिए। आपको ट्वेंटी कॉपीज फोटो फोटो कॉपी आपके बीस फोटो आपको साथ ले जाने होंगे। इसमें आपका अनअटेस्टेड होने चाहिए। फोटो साइज़ आपका जो पासपोर्ट साइज़ है वो कलर्ड फोटो होने चाहिए।
और दोस्तों आपके जो इम्पोर्टेंट इसमें रहेगा मैं आपको बताऊंगा। आपको जो सर्टिफिकेट है, आपको कौन कौन से सर्टिफिकेट ले जाने हैं मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि दोस्तों सर्टिफिकेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई कैंडिडेट पिछले भर्ती में भी सर्टिफिकेट ज़्यादा बाहर हुए थे। तो इसमें दोस्तों आपको देख सकते हैं सर्टिफिकेट फॉर्म बकरा भाखड़ा डैम, जो आपका दोस्तों भाखड़ा डैम से जो प्रभावित लोग हैं उनका भी एक सर्टिफिकेट बनता है, उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो भी आपको डोगरा कास्ट आपको साथ ले जाना पड़ेगा, इसको डोगरा सर्टिफिकेट भी कहते हैं। फिर आपका रिलीजन सर्टिफिकेट भी आपको लेना है, आप हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी है आपको उसका सर्टिफिकेट लेना होगा। फिर आपका स्कूल करेक्टर सर्टिफिकेट, आपको स्कूल का करेक्टर सर्टिफिकेट भी ले जाना होगा, क्योंकि आपका करेक्टर देख के ही वो भर्ती करेंगे। फिर आपका अनमेरिड सर्टिफिकेट होगा, वो भी आपको ले जाना पड़ेगा। करेक्टर सर्टिफिकेट आपका जो सिक्स मंथ्स का होता है वो भी आपको ले जाना पड़ेगा। फिर आपका रिलेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, सन ऑफ आपके serviceman, son of ex serviceman, son of war freedom fighter और सन ऑफ फिर और फिर आपके ये सभी सर्टिफिकेट आपको जो है साथ में ले जाना कंपलसरी होगा। रिलेशन सर्टिफिकेट आपको ऑफिस से जो रिकॉर्ड मिलता है उसके रिलेटेड होना चाहिए। यदि आपका एनसीसी सर्टिफिकेट है आप उसको भी साथ ले जा सकते हैं। और स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट आपके पास होगा, आपका स्टेट और नेशनल लेवल का, आपका वो भी साथ ले जाना कंपलसरी है। और आपको जो इम्पोर्टेंट है वही बताने की मैं कोशिश करूँगा। आपको साथ में एफिडेविट एक ले जाना होगा, ये भी आपको नायब तहसीलदार से बन जाएगा एफिडेविट। साथ में आपको single bank account, PAN card और आधार कार्ड नंबर, ये सब आपको साथ ले जाने होंगे, आप ध्यान रखिएगा। Bank account, PAN card, Aadhaar card number, ये आपको सभी साथ ले जाने होंगे। तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो यदि पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके लिए मैं अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ, लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है। और दोस्तों जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगले जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आएगी मैं सबसे पहले लाने की आपको कोशिश करते रहता हूँ। तो दोस्तों ये हमारी आज की छोटी सी वीडियो थी, आई होप आप सभी को पसंद आई होगी। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।